तो दोस्तों, हमारी आज की रेड सॉस पास्ता की यूनिक सी रेसिपी के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ के टमाटर ले लिए हैं। उन्हें इस तरह से पीछे से कट लगाएंगे हम, ये देखिए, ताकि हमें टमाटरों को यहाँ पर उबालना है, टमाटर बिल्कुल अच्छी तरह से उबल जाएं। तो यहाँ पे मैं दो कप पास्ता बनाऊंगी, उसके लिए यहाँ पे तीन टमाटर बिल्कुल सफिशेंट रहेंगे। तो दूसरी ओर यहाँ पे मैंने एक पतीले में तीन से चार कप के करीब पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। पानी में एक बार बॉईल आ जाएगा, फिर हमने जो टमाटर लिए थे वो अब हम इसमें डाल देंगे। साथ ही यहाँ पर मैंने तीन से चार ये जो सूखी वाली लाल मिर्च आती है ना, ये ले ली है। मैंने यहाँ पर स्पाइसी वाली ली है, आपके पास अगर कम स्पाइसी वाली हो तो आप यहाँ पर वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चार से पाँच मिनट तक हाई फ्लेम पर टमाटरों को अच्छी तरह से उबलने देंगे। उसके बाद हम इन्हें एक प्लेट में बाहर निकाल लेते हैं, ये देखिए। और ये जो हमारी सूखी वाली लाल मिर्च है ये भी अच्छी तरह से बॉईल हो चुकी है, तो इन्हें भी निकाल देते हैं। अब इस तरह से जो टमाटर के ऊपर का स्किन होती है हम उसको रिमूव कर लेते हैं। ये देखिए, थोड़ा सा ऊपर वाला हिस्सा भी साफ़ कर लेते हैं अच्छी तरह से। और बड़ी आसानी से, क्योंकि ये बॉईल हो चुके हैं तो आप इनके छिलकों को निकालेंगे तो ये देखिए बड़ी आसानी से ये निकल आ जाएंगे। तो सभी को इसी तरह से रेडी कर लें। अब दोस्तों यहाँ पे जो लाल मिर्च है उसकी भी डंठल को आप अलग कर लें। अब हमें यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर मैंने एक ब्लेंडर जार ले लिया है। ये सभी चीज़ें हमें इस ब्लेंडर जार में डाल देनी है। उसके साथ ही हम यहाँ पर डालेंगे दो से तीन बड़े चम्मच tomato केचप के। tomato केचप बहुत ज़रूरी है, आप इसमें ज़रूर ऐड कीजिएगा। अब आज का जो हमारा ब्लेंडर जार है वो है अगारो का ब्लेंडर जार। आपको इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से इसे परचेज़ कर सकते हैं। अब ये देखिए, मैंने इसकी बहुत अच्छी सी एक प्योरे बना लेनी है। तो जब अच्छी तरह से ये पिस जाएगा फिर हम इसे निकाल देंगे। तो बस हमारे टमाटर और tomato केचप दोनों की चटनी बन चुकी है। अब हम इसे बाहर निकाल लेते हैं और मैं आपको दिखाती हूँ, बिल्कुल फाइनली ये पीस कर तैयार कर लिया है हमने। अब दोस्तों हमने यहाँ पर टमाटरों को अच्छी तरह से पीस लिया है, उसे हम एक साइड में रख लेते हैं। और अब चलिए हम अपने पास्ता को बॉईल कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने नंबर 98 का पास्ता इस्तेमाल किया है, Disano pasta है, इसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसी पानी में जिसमें मैंने टमाटरों को बॉईल किया था, दो कप भरकर हम पास्ता डाल देंगे। साथ ही मैं यहाँ पर डाल रही हूँ डिज़ानो का एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल एक बड़ा चम्मच, आधा छोटा चम्मच नमक। इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से एक बार मिक्स कर लेते हैं।
उसके बाद pasta को अच्छी तरह से बॉईल कर लेंगे। आठ से दस मिनट लग जाएंगे दोस्तों मीडियम टू हाई फ्लेम पर। अब आप चेक कर लें कि जो pasta है हमारे बॉईल हो चुके हैं। जब ये अच्छी तरह से कुक हो जाएंगे तो आप इन्हें छलनी में निकाल कर अलग कर लें। अब आते हैं हमारे फाइनल स्टेप की तरफ। तो एक कढ़ाई में हम दो से तीन बड़े चम्मच के करीब तेल गरम होने देंगे। जैसे ही हमारा तेल गरम हो जाएगा हम यहाँ पर डालेंगे लहसुन की कलियाँ, बिल्कुल बारीक कटी हुई हैं ये देखिए। और हमें यहाँ पर लहसुन को सिर्फ हल्का सा कुक करना है, इतना कुक करना है कि सिर्फ उसका कच्चापन चला जाना चाहिए, उसका कलर चेंज नहीं होना चाहिए। अब जैसे ही आप देखें कि लहसुन कुक हो चुका है तो मैंने यहाँ पर एक प्याज ले लिया है, प्याज डाल देंगे हम और प्याज को भी दो से तीन मिनट पकाएंगे, थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट होने देंगे। जैसे ही आप देखिए कि प्याज आपका हल्का सा ट्रांसपेरेंट हो चुका है, फिर जो हमने टमाटर की चटनी बना दी थी वो अब हम इसमें डाल देंगे और इसे मिक्स करेंगे। ये देखिए गैस का फ्लेम आप यहाँ पर मीडियम टू हाई रख सकते हैं। अब आप देखिए ये बहुत ज़्यादा लिक्विडिटी लग रहा है, है ना। अब हम इसमें डालेंगे सूखे मसाले। तो सबसे पहले आधा छोटा चम्मच नमक, उसके बाद दोस्तों हमने यहाँ पर डालना है आधा छोटा चम्मच पिसी हुई काली मिर्च का पाउडर, वो ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। हमने यहाँ पर डाला है ओरिगेनो, मिक्स हर्ब्स। और दोस्तों यहाँ पे मेरे पास रेड चिल्ली फ्लेक्स भी अवेलेबल हैं, पर मैं यहाँ पर ऐड नहीं कर रही हूँ क्योंकि मैंने स्टार्टिंग में ही सूखी लाल मिर्च को पीस लिया था तो बहुत ज़्यादा स्पाइसी हो जाएगा, इसलिए दोनों चीज़ें हमने डाल दी हैं। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और अब हम तब तक वेट करेंगे जब तक ये सारा मसाला अच्छी तरह से सूख ना जाए। तो ये देखिए पाँच से छः मिनट लग जाएंगे, हमें इसे वेट करना है। अब आप देख सकते हैं सारा मसाला ड्राई हो चुका है और ऑयल भी सेपरेट हो रहा है। तो बस यहाँ तक हमें आना है पहले और उसके बाद गैस का फ्लेम बिल्कुल बंद कर देना है, क्योंकि दोस्तों अभी आप देख रहे हैं प्याज, लहसुन और टमाटर बिल्कुल अलग-अलग से दिखाई दे रहे हैं, वो स्मूथ पेस्ट सॉस जैसा नहीं बना है। इसलिए इस मिक्सचर को थोड़ा सा रूम टेम्परेचर पे आने देंगे। फिर से उसी जार में हम इसे डाल देंगे और फिर से हम इसे ब्लेंड कर लेंगे। और अब आप देखिए दोस्तों, ये हुई ना असली रेड सॉस, बिल्कुल परफेक्ट बनी है। इसमें जब आप pasta को डालेंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा फ्लेवर आएगा। साथ ही पीसने से क्या होता है, जो लहसुन, प्याज, टमाटर जितनी भी चीज़ें हमने यूज़ की हैं वो सभी कंबाइंड हो जाती हैं और एक एक बाइट में सभी का स्वाद आता है। तो अब हमने वो सभी चीज़ें उसी पैन में डाल दी, जार में भी थोड़ा सा पानी डाल के फिर उसमें ऐड कर दिया। और इसी स्टेज पर हमने जो pasta पहले बॉईल करके रखे थे अब हम वो इसमें डाल देते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों मैंने ले ली है अमूल की प्रोसेस चीज़। आप चाहें तो चीज़ को स्किप भी कर सकते हैं, पर चीज़ से काफ़ी ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आ जाता है इसमें। तो एक से दो क्यूब चीज़ के हमने डाल दिए इसमें और इसे हम मिक्स कर लेते हैं। लो फ्लेम पर आप पाँच से सात मिनट तक इसे मिक्स करते हुए पकाएं। ये देखिए बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाएं आप इसे।
अच्छी तरह से जब आप देखें कि चीज़ जो हमारी मेल्ट हो चुकी है, देखिए हमने जो सॉस बनाई थी वो pasta पे इतनी इतनी अच्छी तरह से कोट हो चुकी है कि इसको खाते वक्त आपको बड़ा मज़ा आएगा। तो आप इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे भी कमेंट्स में बताइएगा कि आपको मेरी recipe कैसी लगी।